नमस्कार, मैं हूँ आपकी हिंदी शिक्षिका श्रीमती RANJANA SINGH। विषय हिंदी, कक्षा सातवीं, दूसरी इकाई से पाठ चार। पाठ का नाम है SHABD SAMPADA। इसके लेखक हैं डॉक्टर सूर्य नारायण रणसुभे जी। मेरे प्यारे बच्चों, इस पाठ में लेखक डॉक्टर सूर्य नारायण जी भाषा के विकास और उसके महत्व के बारे में बता रहे हैं। भाषा के कारण ही मानव संस्कृति का विकास संभव हो सका है। भाषा सार्थक शब्दों का संयोजन है। भाषा में शब्दों का बहुत महत्व है। शब्द मनुष्य को ज्ञान से जोड़ते हैं, मनुष्यों को एक दूसरे से जोड़ते हैं, मनुष्य को हंसाते हैं, प्रेरणा देते हैं। भाषा की समृद्धि के लिए वाचन आवश्यक है। शब्दकोश पढ़ने से भी SHABD SAMPADA बढ़ती है। हमारा पाठ इस प्रकार से शुरू होता है। आदिम अवस्था से आधुनिक मनुष्य तक की विकास यात्रा का रहस्य किसमें है? क्या इसका तुम्हें पता है? अधिकांश लोग इसका उत्तर देते हैं कि अन्य प्राणियों की तुलना में मनुष्य का विकसित मस्तिष्क इस पूरी प्रगति व संस्कृति के मूल में है। यह उत्तर अपूर्ण है। पूर्ण उत्तर यह है कि मनुष्य की प्रगति हुई वह इसलिए कि इस मस्तिष्क ने भाषा की खोज की। भाषा ही सभी प्रगति की जड़ में है। दुनिया की सभी ज्ञान शाखाओं का विकास हुआ भाषा के कारण। भाषा का अर्थ है सार्थक शब्दों का व्यवस्थित क्रमबद्ध संयोजन। शब्दों का यह संसार बड़ा विचित्र है। शब्दों की ताकत की ओर हमारा ध्यान कभी नहीं जाता। शब्द ही मनुष्य को ज्ञान से जोड़ते हैं, शब्द ही मनुष्य को मनुष्य से जोड़ते हैं और शब्द ही मनुष्य को मनुष्य से तोड़ते हैं। विज्ञान की दृष्टि से तो अक्षर ध्वनि के चिन्ह हैं, निर्जीव हैं। मनुष्य ही उन्हें अर्थ देता है, जीवंत बनाता है। जब शब्द जीवंत हो जाते हैं तो फिर उनमें मनुष्य के विविध स्वभाव गुण आने लगते हैं। मनुष्य स्वभाव के जितने विभिन्न नमूने हैं उतने ही शब्दों के स्वभाव के नमूने हैं। जैसे कुछ लोग औरों को हंसाने का काम करते हैं, वैसे ही कुछ शब्द भी लोगों को हंसाते हैं। जैसे कुछ मनुष्य औरों को हमेशा तकलीफ देते हैं, वैसे कुछ शब्दों के उच्चारण मात्र से सामने वाला व्यक्ति व्यथित हो जाता है, अर्थात दुखी हो जाता है।
कई बार तो ऐसे शब्दों को सुनकर वह रोने भी लगता है। कुछ लोग बड़े प्रिय होते हैं, वैसे ही कुछ शब्द भी बहुत प्रिय होते हैं। उन्हें बार बार सुनने की, गुनगुनाने की इच्छा होती है। एक और कुछ शब्द धोखा देने वाले होते हैं, कुछ निरर्थक होते हैं तो दूसरी ओर कुछ शब्द बहुत सज्जन, सात्विक, सभ्य और सुसंस्कृत होते हैं। कुछ शब्द निष्क्रिय बना देते हैं कि कुछ मत करो, जो भाग्य में है वह तो मिल ही जाएगा, नहीं है तो नहीं मिलेगा। न्यूटन ने कहा है कि किसी भी काम की सफलता के लिए नब्बे प्रतिशत परिश्रम की, पाँच प्रतिशत बुद्धि की और पाँच प्रतिशत संयोग की ज़रूरत होती है। परंतु याद रखें, किसी भी काम को पूर्णत्व देने के लिए नब्बे प्रतिशत कठोर परिश्रम की ज़रूरत होती है। ऐसे शब्द जो हमें निष्क्रिय करते रहते हैं, उन्हें हमें अपने जीवन व्यवहार से निकाल बाहर करना चाहिए। कुछ भाषाओं के शब्द किसी भी अन्य भाषा से मित्रता कर लेते हैं और उन्हीं में से एक बन जाते हैं। जैसे आपके मित्रों में से कुछ ऐसे हैं जो सबसे घुलनशील होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं कि वे औरों से मित्रता नहीं कर पाते। शब्दों का भी ऐसा ही स्वभाव होता है। विशेषकर अंग्रेज़ी भाषा के कई शब्द जिस किसी प्रदेश में गए, वहाँ की भाषाओं में घुल मिल गए। जैसे bus, rail, car, radio, station आदि। कहा जाता है कि तमिल भाषा के शब्द केवल अपने परिवार, द्रविड़ परिवार तक ही सीमित रहते हैं। वे किसी से घुलना मिलना नहीं चाहते। अलबत्ता हिंदी के शब्द मिलनसार हैं, परंतु सब नहीं। कुछ शब्द तो अंत तक अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रखते हैं। अपने मूल रूप में ही वे अन्य स्थानों पर जाते हैं। कुछ शब्द अन्य भाषा के साथ इस प्रकार जुड़ जाते हैं कि उनका स्वतंत्र रूप खत्म सा हो जाता है। मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को पता है कि हमारे देश की राष्ट्रभाषा हिंदी है। जिस देश में पूरब से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण तक कभी हिंदी का ही बोलबाला रहा हो, वहाँ आज इस भाषा को अपने अस्तित्व के लिए जूझना पड़ रहा है। आमतौर पर लोग कर्नाटक को कर्नाटका, केरल को केरला कहने में गर्व महसूस करते हैं। उसी तरह आम बोलचाल की भाषा में हिंदी के साथ अंग्रेज़ी का प्रयोग बढ़ रहा है। आज के युवा मानते हैं कि हिंदी हमारी मातृभाषा है और इसे बोलना चाहिए, पर अच्छा करियर के लिए और बेहतर नौकरी के लिए अंग्रेज़ी का प्रयोग हमारी मजबूरी बन गया है।
हिंदी भाषा के बारे में कुछ महान लोगों का विचार इस प्रकार से है। महात्मा गांधी जी ने कहा है, राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र गूँगा है। आचार्य विनोबा भावे जी ने कहा है, मैं दुनिया की सभी भाषाओं की इज़्ज़त करता हूँ, पर मेरे देश में हिंदी की इज़्ज़त न हो, यह मैं सह नहीं सकता। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने कहा है, जिस देश की अपनी भाषा और साहित्य का गौरव का अनुभव नहीं है, वह उन्नत ही नहीं हो सकता। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा है, यद्यपि मैं उन लोगों में से हूँ जो चाहते हैं और जिनका विचार है कि हिंदी ही भारत की राष्ट्रभाषा हो सकती है। विलियम केरी जी ने कहा है, हिंदी किसी एक प्रदेश की भाषा नहीं, बल्कि देश में सर्वत्र बोली जाने वाली भाषा है। सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा है, प्रांतीय ईर्ष्या द्वेष को दूर करने में जितनी सहायता इस हिंदी प्रचार से मिलेगी, उतनी दूसरी किसी चीज़ से नहीं मिल सकती। हिंदी में कुछ शब्द ऐसे भी पाए जाते हैं जो दो भिन्न भाषाओं के शब्दों के मेल से बने हैं। अब वे शब्द हिंदी के ही बने हैं। जैसे हिंदी संस्कृत से वर्षगांठ, मांग पत्र, हिंदी अरबी फारसी से थानेदार, किताब घर, अंग्रेज़ी संस्कृत से रेल यात्री, रेडियो तरंग, अरबी फारसी अंग्रेज़ी से बीमा पॉलिसी आदि। इन शब्दों से हिंदी का भी शब्द संसार समृद्ध हुआ है। कुछ शब्द अपनी माँ के इतने लाडले होते हैं कि वे माँ मातृभाषा को छोड़कर औरों के साथ जाते ही नहीं। कुछ शब्द बड़े बिंदास होते हैं, वे किसी भी भाषा में जाकर अपने लिए जगह बना ही लेते हैं। शब्दों के इस प्रकार बाहर जाने और अन्य अनेक भाषाओं के शब्दों के आने से हमारी भाषा समृद्ध होती है। विशेषतः वे शब्द जिनके लिए हमारे पास प्रतिशब्द नहीं होते, ऐसे हज़ारों शब्द जो अंग्रेज़ी, पुर्तगाली, अरबी, फारसी से आए हैं, उन्हें आने दीजिए। जैसे brush, rail, pencil, radio, car, scooter, station आदि। परंतु जिन शब्दों के लिए हमारे पास सुंदर शब्द हैं, उनके लिए अन्य भाषाओं के शब्दों का उपयोग नहीं होना चाहिए। हमारे पास माँ के लिए, पिता के लिए सुंदर शब्द हैं, जैसे माई, अम्मा, बाबा, अक्का, अण्णा, दादा, बापू आदि। अब उन्हें छोड़ मम्मी डैडी कहना अपनी भाषा के सुंदर शब्दों को अपमानित करना है।
हमारे मुख से उच्चरित शब्द हमारे चरित्र, बुद्धिमत्ता, समझ और संस्कारों को दर्शाते हैं। इसलिए शब्दों के उच्चारण के पूर्व हमें सोचना चाहिए। कम से कम शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना और लिखना एक कला है। यह कला विविध पुस्तकों के वाचन से, परिश्रम से साध्य हो सकती है। मात्र एक गलत शब्द के उच्चारण से वर्षों की दोस्ती में दरार पड़ सकती है। अब किस समय किसके सामने किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, इसे अनुभव, मार्गदर्शन, वाचन और संस्कारों द्वारा ही सीखा जा सकता है। सुंदर, उपयुक्त और अर्थमय शब्दों से जो वाक्य परीक्षा में लिखे जाते हैं, उस कारण ही अच्छी श्रेणी प्राप्त होती है। अनाप शनाप शब्दों का प्रयोग हमेशा हानिकारक होता है। प्रत्येक व्यक्ति के पास स्वयं की SHABD SAMPADA होती है। इस SHABD SAMPADA को बढ़ाने के लिए साहित्य के वाचन की जरूरत होती है। शब्दों के विभिन्न अर्थों को जानने के लिए शब्दकोश की भी जरूरत होती है। शब्दकोश का एक पन्ना रोज एकाग्रता से पढ़ोगे तो SHABD SAMPADA की शक्ति का पता चल जाएगा। तो अब तय करो कि अपनी SHABD SAMPADA बढ़ानी है। इसके लिए वाचन संस्कृत को बढ़ाओ, पढ़ना शुरू करो, तुम भी SHABD SAMPADA के मालिक हो जाओगे। बच्चों, प्रस्तुत निबंध के माध्यम से लेखक ने शब्दों की शक्ति को दिखाते हुए इनकी संपदा को बढ़ाने के लिए जागरूक किया है। 14 सितंबर को हर साल हम हिंदी दिवस मनाते हैं। इसी दिन हिंदी भाषा को मूलभूत रूप से हमारी मातृभाषा के रूप में संविधान ने पारित किया। हिंदी विश्व में बोले जाने वाली चौथी सबसे बड़ी भाषा है। 2017 में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने भी हिंदी के कुछ शब्दों को अपनाया, जैसे कि अच्छा, बड़ा दिन, बच्चे और सूर्य नमस्कार। बच्चों, आपके लिए कुछ गृह कार्य है, हिंदी पुस्तिका में लिखना है। यहाँ पर कठिन शब्द दिए गए हैं और कुछ मुहावरे हैं जिनका वाक्य प्रयोग करना है। तीन चार वाक्यों में प्रश्नों के उत्तर लिखना है। नीचे दिए वाक्य पढ़ो और उपयुक्त शब्द उचित जगह पर लिखो। धन्यवाद।